हेलो फ्रेंड्स, मैं विनय भंडारी। देखिए आज बैंक निफ्टी का ऑप्शन चेन एनालिसिस करेंगे हम कल के लिए और ये जानने की कोशिश करेंगे कल क्या संभावना बन सकती है बैंक निफ्टी में। लेकिन इससे पहले हमेशा की तरह मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, ये हमारा यूट्यूब चैनल है hedging strategy by Vinay Bhandari, please like share subscribe कीजिए।
आपका क्या मतलब आपका फंड
टेलीग्राम चैनल है हेजिंग स्ट्रेटजीज, ब्लॉग है vinaybhandari1.blogspot.com, Facebook page है hedging strategy by Vinay Bhandari, Twitter handle है बाय हेजिंग, व्हाट्सअप नंबर है 9699646408। देखिए टेलीग्राम चैनल है, इसमें जरूर जुड़िए जिसमें हम लेटेस्ट अपडेट्स डालते रहते हैं जिनका आप बेनिफिट्स ले सकते हैं।
10 साल के लिए आपने किससे चुना है, कौन सा म्यूचुअल फंड है?
ये ब्लॉग है हमारा, यहाँ पे ब्लॉग में हमारे साथ आप जुड़ सकते हैं, इसका बेनिफिट ले सकते हैं आप।
हाँ जी, आवाज आ रही मेरी आपको?
और आ जाते हैं चार्ट की तरफ। देखिए बैंक निफ्टी के चार्ट में आ गए। बैंक निफ्टी के चार्ट में अगर आप देखेंगे तो यहाँ हमें सेल सिग्नल दिया है बैंक निफ्टी ने।
तो आप कौन सा म्यूचुअल कौन से फंड में कर रहे हो?
<clears throat> देखिए यहाँ सेल सिग्नल दिया है, उसके बाद से कितना अच्छा नीचे की तरफ स्लिप करा है।
नहीं, वो तो प्लेटफॉर्म हो गया, लेकिन कौन सा में कर रहे हो?
अब हम एक काम और करेंगे इसमें कि हम डेली का चार्ट भी देखेंगे। ये 15 मिनट का चार्ट देखा है, डेली के चार्ट देख लेते हैं एक बार। डेली के चार्ट में कब बैंक निफ्टी ने सेल दिया, देखिए डेली के चार्ट में ये देखिए यहाँ सेल दिया है हमें 30,900 के पास में, और वहाँ से उसके बाद नीचे की तरफ स्लिप हो चुका है और ख़राब लग रहा है।
तो एक काम कीजिए ना प्लीज, मुझे आप शेयर करो, मुझे आप एक बार ईमेल पे शेयर कर दीजिए what fund you have chosen, amount wise, and what will be the yield and the kind objective उसका क्या है।
देखिए आज nifty जितना correction दिया उतना बैंक निफ्टी नहीं दिया। बैंक निफ्टी थोड़ा सा रुका, at least bank Nifty कम से कम आज 700 750 point का करेक्शन होना चाहिए था, लेकिन बैंक निफ्टी ने करेक्शन नहीं दिया है।
तो if that can be known तो क्या होता है कि it helps me to suggest something otherwise क्या ब्लैंकेट हाँ हाँ बोलने में
तो कल के दिन भी बैंक निफ्टी लग रहा है उतना correction देगा नहीं देगा, लेकिन देना चाहिए फिलहाल तो मेरे को ऐसा लगता है। तो देखिए मेरे को बैंक निफ्टी लगता है कि ये लेवल पर आना चाहिए एक बार 29,900 के आसपास, 29,900 ये लेवल के आसपास एक bar bank निफ्टी को आना चाहिए।
हाँ, yes, and Kishore ji, for you work for Accelerator, right?
लेकिन हम क्या करेंगे, ऑप्शंस का डेटा भी एक बार देखेंगे।
अच्छा, you work earlier and currently
options का डेटा में जाते हैं, इस ऑप्शंस के डेटा को मैं पेंट में ले लेता हूँ, थोड़ा समझने के लिए ईजी रहेगा।
Capgemini.
इसे मैंने पेंट में ले लिया है। अब यहाँ पे देखते हैं कि हमने 30,455, 30,400 के आसपास आ जाते हैं।
That's good. And your domain, just off the gate, I understand the domain you are working on.
देखिए यहाँ 30,400। अब यहाँ पर मेरे को क्या देखना है, call side में देखते हैं पहले, कॉल Writing है।
Just want to know your specialty of banking area, like you can give some insights related to the working area.
देखें यहाँ पर अच्छी खासी, ये तो अच्छी खासी कॉल राइटिंग है यहाँ पर 30,500 में, 30,600 में, 700 में यहाँ पर अच्छी खासी कॉल राइटिंग है।
नहीं, मुझे जैसे आप बोले ना, lot of verticals पे भी काम करते हैं ना, अलग अलग सेक्टर पे, इंडस्ट्री सेक्टर पे काम होता है, तो we also want to know the fund happening in different industry.
नीचे की तरफ इधर थोड़ी बहुत कॉल राइटिंग 30 में, यहाँ पे थोड़ी सी है, ऊपर इंटरेस्ट है यहाँ पे 63,000, 538, 4, okay.
Okay,
देखिए मेरे को बैंक निफ्टी भी ख़राब ही दिख रहा है, लेकिन उतना ख़राब नहीं दिख रहा जितना nifty ख़राब दिख रहा है।
you are again for European market.
जितना nifty में करेक्शन दिख रहा है उतना बैंक निफ्टी में नहीं दिख रहा है। पुट साइड में देखेंगे तो यहाँ पर देखिए fresh put long है, अच्छी खासी buying है यहाँ पर पुट में 30,200 में, 30,000 में भी अच्छी खासी बाइंग है यहाँ पर, 29,800, ये सब देखिए नए फ्रेश पुट बाइंग है ये सब।
So just wanted your kind insights, how is doing e-commerce from your end, from your perspective?
यहाँ भी सब पुट बाइंग है। तो
हाँ जी,
देखिए ख़राब है, बिल्कुल भी अच्छा नहीं है डेटा, बिल्कुल भी बाय करके काम करने जैसा नहीं लग रहा है। बैंक nifty भी नहीं लग रहा है बिल्कुल भी बाय करके काम करने जैसा। यहाँ से अगर मैं पकड़ूँ, अभी है 30,455 पे क्लोजिंग दिया है, 30,455 पे क्लोजिंग दिया है।
Okay.
तो ये लेवल से अगर मैं पकड़ूँ तो मेरे को ये लेवल दिख रहा है इसका 29,900, जो मैंने आपको बोला ये वाला लेवल 29,900, ये लेवल मेरे को दिख रहा है।
You may say that I something I cannot follow.
लेकिन इस लेवल से पहले बीच में एक हर्डल जो है वो ये वाला हर्डल है 30,000 वाला, उसके बीच में बिल्कुल भी कुछ नहीं है। 30,000 के बाद सीधे 100 पॉइंट नीचे, अगर 30,000 के नीचे निकला तो सीधे 100 पॉइंट नीचे एकदम बहुत तेज़ी से दे देगा। ये लेवल तक मेरे को दिख रहा है। और इसके बाद एक लेवल और मैंने निकाला था, ये वाला जो लेवल है, ये लेवल एक मैंने निकाला था 607 में से बोलूँगा 29,600 पकड़ लीजिए या 607 जो भी है, ये लेवल एक पकड़ सकते हैं 29,607 या 600, जो भी आपको पकड़ना है ये लेवल पे भी आ सकता है। लेकिन पहले 30,000 के नीचे इसे एक बार स्लिप करने चाहिए, तो मेरे को लगता है बहुत जल्दी ही स्लिप करेगा।
So which company according to you are looking good new target?
मैं अगर अपनी बात करूं तो मैं शॉर्ट करके काम करना पसंद करूंगा, शॉर्ट करके हेजिंग करूंगा।
Say about they are very much
hedging थोड़ा सा रिस्क कम हो जाता है, हेजिंग में ये एक फ़ायदा रहता है। स्टॉप लॉस मेरे को कुछ नहीं दिख रहा है, क्योंकि अगर मैं हेज कर लेता हूँ मेरे को स्टॉप लॉस की ज़रूरत नहीं पड़ती है। हेज का यही फ़ायदा है, अगर आप हेजिंग करना जानते हैं तो आपको स्टॉप लॉस की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और मेरा जो टारगेट रहेगा, ये मेरा टारगेट रहेगा थोड़ा टाइम के लिए, ठीक है। बिल्कुल सिंपल है समझना। ऑप्शन चेन को भी चार्ट भी दिखा रहा है ख़राब, चार्ट भी मेरे को ख़राब ही दिखा रहा है। तो आपको अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। ऑप्शन सीखना चाहते हैं, ऑप्शन हेजिंग सीखना चाहते हैं तो यहाँ पर देखो बहुत सी स्ट्रेटजी मिलेंगी जिनका आप बेनिफिट ले सकते हैं। मेरे से सीखना चाहते हैं तो मेरे नंबर 9699646408 पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पे क्लिक कर लेना, ऑल पे क्लिक करके नोटिफिकेशंस आपको सारे आएंगे।
right.
और अगर वीडियो पसंद आए तो शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद।